इस्फिर टीपी, जैनर्जी करनसी अप दस्टेल। प्योड़े बच्छों आज दुनकर पढ़ेंगे, अद्वनिस्टी थाइफ भॉस्टेल यानि एटीपी, जिसको इनर्जी करनसी अप दसल भी कहते हैं। कर्न passion के लिए टरव से जो से हमलों का पास कर्दी जाता ऊंच होगाइए और भ्यों टरविय। यह इसको ATP के पास में जमा रखता हैक तो सबसके पहले इसके हिस्तिक बाइब ने मारे कर लगते हैं कि रएक्य। प्रिस लिफमेन ने कहा कि उसके बारे में तक्स्क्रीव से स्ट्रक्ट्यर के बारे में बताया और यह बताया कि और बारे में चल कि उसको निबल प्राइज नी विला ठीक है तो हम गोर करते हैं कि इस्ट्रचर क्या है, तो ATP molecule is a nothing but a nucleotide, जैसे कि अर्लिन इंडेन होता है, वो ही जो nucleotide है, having three components as for all those, जैसे number one, pentose, sugar, paphyr carbon होता है, और जो है, आनिन, double zinc का pure hydrogen base है, और phosphate molecule is a 3P or 4 टीग है, तो कहने को मतल है कि अगर sugar और base मिल जाता है, तो बन जाता है, इत्रोटाइड, अगि यह इंडेन के बजाए करलाता है, अब आदिन असीन, अब आदिन बन गिया, अभी ए फॉस्पेट सी मिल जाता है, तो निक्रोटाइ इंडलनने के बंका निक यह एंडनना सारफटार को, तो अगर तवसी ने मौणबे फोरम स्चर को कहाता है ख़िसें का बालना प्सक्सद के साथ दिया। तो निक्रिकूसाइट के साथ मिलिए, एक फासफट के साथ मिला means तो अब बात करते हैं प्रोपर्टीज का किमिकल फॉर्मला है और मॉलल मास है 507.18 ग्राम पर मॉल इंसिटी है 1.04 ग्राम पर सेंटीमिल स्क्राइब मॉल्टीप पॉंड है 187 डिगन से इंटेट और असिदीटी है 6.5 और यह यह बॉंड है यह यह बॉंड है यह है जब तूटता है तो एक तवाली खारीज होती है 7.3 टेलर यह इसमार करता है यह बॉंड है और क्या इसमार करता है एक्टिव ट्रांस्पोर्ट पर जाहर बात है और ट्रांस्मेशन आफ लर्म इस पॉंड है मॉमेंट लोकोमोशन में अफ़कोर्स उग्रोथ डिवलमेंट खासों से स्रेलिपियन में और यह क्वां तरह से स्लेव मुडबलाफिं में इस परेशा है तो अगर formation की बात की जाए, तो formation of ATP from ADP and phosphate is called phosphorylation, तो अगर ये plant में हो गया, तो इस हो गया, light के मुझूद्धी में, photo phosphorylation, it is occurring, chloroplast or plant cell, ठीक है, और animal में क्या हो गया, मुझूद्धी में होता है कि उसको पूलता है, oxidative phosphorylation in mitochondria of animal cells, और plant cell में mitochondria होता है, तो ये दो दो तरह से बनगा है, तो उसके बात करते हैं, ATP cycle की, ठीक है, अगर हम ATP cycle के work करें, तो ये energy currency की शकल में, खुलिया में जम रहता है, और जब दूरुद्धी में इस्तमाल हो जाता है, तो इस्तमाल होने के वाद क्या होता है, कि ADP में तब्दिल हो जाता है, और एक phosphate गुल पर रग हो जाता है, तो फिर हम जो में रगला क्याते हैं, तो वो तरह नहीं नहीं जो potential energy होती है, तो फिर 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 एक phosphate जूड़के, फिर ATP बना जाता है, इस तार से ये cycle चलता रहता है, यानि एक phosphate ग्रूप में टूटने से 7.3 कलोरी इदन तौँने के खारिश होती है, ठीक है, और जब गर्जा जो टूटता है, वही same energy 7.3 कलो कलोरी इस्समाल होके, ATP की तश्कीर हो जाती है, इस तरह से ये cycle चलता रहता है, ठीक है, ओके, तो इस तरह से हमने देखा कि हमने बहुत ही ब्रीफली जहां इसकी तारिख उसके स्ट्रक्चर और प्रोपर्टीज यूजेज और फॉर्मेशन और जहां एटीप साइटिल के बारे में ब्रीफ ब्यान कर दिया ठीक है तो ठीक है तो इन शॉर्ट अलाव भी तो